अभी खा रहा है पूरी सब्जी क्योंकि भूख लग रही थी बहुत तो तो क्रेटा खड़ी है एक चार ट्वंटी और एक चार शब्बेद कि अभी गुट मॉनिंग गाइस तो यहार आज सेटेड़े बहुत बढ़ी दिन है फाइनली चार से पास दिन कर वेट करने के बाद सेटेड़े और संडे आता है तो यहार आज हम निकल ले थे कानपूर और सबस अब गाड़ी की देखो अपनी रिडी है एक दम ना दो करके बहुत लगी होगी इसको लेकर इसको नहिला दिया कोई गंदे बहुत थी बस निकलते हैं थोड़े तरह में हम लोग कानपूर पर अब भी बस रूट पे हैं और यहार घर से निकल ले था थोड़ा सा एक काम की वज़े से रुका बहुत है एंड राउंड अपने को यहां स रहे निकलते हैं क्योंकि लेट दो ही गया यार चादा लेट नहीं करना है फिल पहुंश करके क्या प्यादना कि इसे कहते हैं पोपट होना पिछले दस मिनट से यहां पे जाम में फसे हुए हैं और निकलना ता 11 बजे एक घंटा लेट हो गया और अब फसे हुए हैं पता प्रशिवर्ण कितनी देर आया खुली नहीं रहा है आँ अ है । यह अ फाइनली जाम खुल गया है और जो टाइम दिखा रहा है अब वह आदे गंटे और बढ़े गया है अगि आदे घंटें को यहीं पर वेस्ट कर दिया है आदे गंटें जाम में फसे हुए थना और यह सिर्फ जल्दी ना निकलने कान है कि 11 बजे निकलना था लेकिन सेटेड़े था तो सुना भी ज़री था अब यह तो सो लो यह तो टाइम से पहुंच लो एक ही चीज पॉसिबल रहे हो आप यह ना खाली ट्रक है मतलब यह ना सिर्फ ट्रक का इस्ट्रक्चर है अभी इसमें कि वह तो यह अलगे लिदे यंगे दियता है अ शहीए जो पिलिया पाव ऻट रहा रहा है। और दो है यह जो है कि यह जो तो चुह जो घुम रही है कि उर्ट के वह थे जो जो हुए जो कि यहां पर यम नादी रहे अब यह जा पूल आगिया देखा झाल ता हूं आपको यह सामने तकरा है अब फ्ल आगया और यह हम जो लोगा है कि यह पुल वैसे तो अभी बना है कि बन बहुत सालों से रहा था अशाड सालों से अधिया से आप 10 सालों से फुल बनना था बन नहीं पारा था बट अभी इस एडली खुला है तो अब जब से यह फुला है तो कानपुर जाने का हमारे बाते एक और रूट हो गया है तो क्योंकि अब मिदर से भी जा सकते हैं पहले क्या था कि यह जो पुल अब पक्ता देखरों यहां में पीपे का पुल होता था तो वाई पीपे के फुल में कोई प्रिफर नहीं करता था क्योंकि यह मना नदी यहां पे बहुत बड़ी ह है अब मैंने तो आपको यह तो बताया नहीं कि मैं कानपूर की हो जा रहा हूं कानपूर में बेसिकली मेरे दीने भी रहती है अड्ज मेरी इस 부न से हुई तो मेरे सारे दीखर रेन्टे हैर आभ ब Cameron में but एकानपूर तो此 । आथे हैं पहले क्या था जबाग मैं कुरिकों दूता दो दोख जाता था तो कानपुर वाला रूट पकड़ता था तो कानपूर आना जाना होई जाता किसी न भी मुलाकाद तो कवी जघाती दिनगीisp ci जब से एक्स्प्रेसे बनाया है तो मैं उदर जाता ही नहीं हूँ और I guess मैं कानपूर राउंड तेर दो साल से उदर गया है तो भाई इसलिए मैंने कहा कि चलो आज चलते हैं टाइम निकाल के तोड़ा सा दोस्तों सभी मिलाएंगे दीदी सभी मिलाएंगे और तोड़ा सा अपना घूम फिर भी लेंगे इसी बाहने और यह आ गया हम जीटी रोड में तो अब यहां से कानपूर इस राउंड कि एक गंटे 45 मुन दिखा रहा है बाकी अब देखते हैं कि कितना टाइम लगता है यहां से तेर कानपूर तो पहुंच गया है अब जो टाइम है वो तीन बच के साथ मिनट है कुछ अल्मोस्ट डाईल दो घंटे 40 मिनट में अपने को टाइम लगा और अपन कानपूर आ गया है और अब भी जो जा रहा हूं वो एक फ्रेंड से मिलने जा रहा हूं उससे लोकेशन भ अबना बाथ कार्दबुर बुसो और जाम ना मिले तो है सब तो हो ही नहीं सकता है अब भी आगे हैं मॉल रोड मेरे को भी याद नहीं है जहां का रास्ता जो बूगल बदादर चला जा जा रहा है वही उसी रूप में चल गया है हम आज अजर अब ताक लो अंगर ले लो कि अज़ा है तो यह दुर्वेज भाई साह हमारे आगे और इन्हों ने बहुत मुझको घुमाया पूरा बड़ा चवरा पता नहीं कहां कहां लोकीशन मेच कर गे मेरे को अंदर अंदर घुमवाया और यह हमारे भावी विधायक कम ठेकेदार कम एड़ोकेट सब सभी है त तो भाई कैसा लग रहा है तो बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत ही अनन्द आया लगाई नहीं कि इतने लंबे समय के बाद हम लोग मिले है अच्छा आँए वही बच्पन वही चीजे यादा आई वही राजनीती के उसमें नहीं तो मानन अननंद घर रहे हो चलो चल यहां पर हम जब छोटे थे तब यहां पर आया करते हैं अभी का रहा है पूडी सब्जी क्योंकि भूग लग रही थी बहुत और यहां की सुखला जी की बहुत फेवरेट है तो पहले इसको उन्हें पढ़ाते हैं क्या है बच्पन की अपनी दुगा नहीं है जब छोड़े यहीं पर चाय पीने आते हैं हमेज़ा और में का से मैं आठ दसल वादे शॉप में आ रहा हूंगा इस लोकेशन में और अभी जा रहे हैं हम लोग खाने पीने कुछ राग का डिनर करने आगे की एक गाड़ी और है उसमें हमारे अस्किस भाई स्ये साब तो वह अभी लेकर जा Agent कश ऑसीे असीर साकेट जी और चाहिए दोनों दोनों सीय साथ दूसरी गाड़ी में हम लोग इस गाड़ी में अपने क्रेटर गाड़ी में और हम लोग जा रहे हैं भी खाना हम दिनर करने तो चलते हैं देखते हैं कहा लेकि जा रहा है मोग नहीं बहुत बढ़ा हत Noch प्रहें सालबाद मिलें ऐननदः आघारा जो है जो बलेंव गाड़ी एसमें हमारे सीए साहब इसी में बैठे हुए हमने उनको अलग गाड़ी में डाल दिया है उनको अपना कुछ अलग हिसाब कताब करना हो तो अपना गाड़ी में वो लो कर सकते कानपूर के रंगबाज यही है क्यों भाई कि लाया सब रंगबाज है वे यह जो साइड में आपको साइड आई डोंडों कि आपको रात्मती तरह हुआ बड़ यह वही स्कूल है जहां चार साल हमने अपने कुछारे अभी आया है हवेली रात में डिनर करने चलते हैं डिनर कर आते हैं क्योंकि भूख बड़ी तेज लग रही है यह अपने पंटा लोग खड़े हैं पर या भाई तुम्हारे रहते हैं कानपुर की रोड खराब चलने ही एज़े विवादी थे केडिये और किसान के बीच विवाद है यह आगे अबना होटल होटल कौन सा है शीडेव विला स्रीडेव विला रूम नूमबर टू जिरो फोर फाइनल्प रूम यह बता हो भाई चाय कहां मिलेगी सबसे बढ़ी है सबसे बढ़ी है चाय गुर्दम खुली होगी इस टाइम 24 इंटू 7 अब जल्दी बोल कल सुबे पनवेल निकला है 24 इंटू 7 चाय खुली है और टाइम हो रहा है अभी किता हो रहा है बारा बच के ती मिट और भाई नीम में जा रहा था तो मैंने का एक बास पहले चाय पी कहा थे उसके बाद से रागे का सोने का प्लान बनाए जाए तो चले फिर तो यहां से गुर्दम केती दूर होगा पैसे दो किलो मेंटर जल्दी पहुंच जाएंगे पांस पहुंच जाएंगे ना पांसे दस मिनट में पैसे भी जधा इस ट्रेफिक तो ऊगा ने काट निकाल लिया अज़े दो-दो क्रेटा खड़ी है एक चार 20 और एक चार 26 कानपूर में दो एक चार क्रेटा है एक चार 20 हिसार की और यह चार 26 गुर्गाओं की अच्छा समझ गया है कि अच्छा है कि अच्छा है जलो चाहे पिए जाए श्री बाला जी टी स्टॉल तुमने यह आप है कानपूर में कैसे जीवन जीना यह शीखा नहीं अनुसासन शीखा है डिस्प्लिन तो शीखा है आपने और क्या समाज में कैसे क्या करना यह तो शीखा है अधि कि ठीक है अईसा अनुसासन भाई साब कि कोई ना सीखे क्यों अईसा क्या कर दिया आपने वाई यार एक दम बढ़ी है एडो के दुर्वेश जी ने बहुत बढ़ी अनुसासन सीखा है यहां गुर्दयों पहलेस में जुगल देवी में है ना लालो कि अंबल दालो बहुत तो आदाल अनुसास हो और धूरो इबयो आख आख और यह उत्याने कि खारी है आर प्लेश डूल पर сопจะ भी में करेके हैं बहुत ही नेक काम करते हुए सांतुन पांडे जी अफ्यू आवर्स लेटर तो इन भाइस आपका तो विकेट हो किया टाउन और ये बयानक खराटे ले रहे हैं ये देखो केचे केचे लोग रहते हैं यार यहां पर अब इसके खराटे में वीडियो में जरूर अप्रोड गरूआ है जब देखेगा तभी सुझ में आएगा कि इसने कितने भाइनक खराटे लिए थे